गुड मॉनिंग गाइज तो रेडी हो चुका हूं मैं निकलने के लिए आज का प्लाइन ऐसा है दंबो लेके जाना है मेरी फेवरिट जगा तो चलता है शीवानी मिले की वर्टरेट सेंटर पर कर रात को काफी लेट हो गया था यारा बच गए थे और मैं आके सो गया और ऐस का सोया कि सुबा सीधे नौ बजे उठाज है तो आज मैंने सोचा कि इस रस्ते से चलते हैं आपन पाच स्टेशन इनसे कभी पंगे नहीं लेने च्छे एक बार हैसे ही मजाक मस्ती में मैं आपनी ट्रेन निकलती है गाड़िये निकलती है कि लिंकन टनल बोलता हैं एक लिंकन टनल बोलते हैं अलन टनल भी है और वह दिखो आपको एंपार स्टेट बिल्दिंग दिखिए उडिपी जूम करके देखते हैं यह हैं पार स्टेट इस अधिक और वह अपना सबसे बढ़िया वन वाल्ट अ कि सेंटर और यह देख रहो आप यह वाली बिल्डिंग जो ओवल शेप में है सामने आपके सबसे महंगी बिल्डिंग किराया इतना है यहां पर जितना न्यू यॉयॉयॉक सिटी का भी नहीं होगा है तो वोल्टेट सेंटर आ गए है आज मेरे पास में माइक नहीं है मैंने नोटिस किया कि मैंने नोटिस कि माइक में बहुत इशू आ रहा था हवा के कारण तो आज मेरा माइक अकल आने वाला है तो यह वीर्ड साहज यूज कर रहा हूं बड़ा अजीज सा लग रहा है अभी तो चलते हैं तो चलते हैं तो यह जगह यह देखो यह ब्रुक्लिन ब्रेज यह जगह का नाम है दंबो मैं यह पर रोज आता था मेरा ओफिस जो था शह महीने साथ महीने रोज आया मैं यह आपर और और इसका फुल फॉम है डाउन टाउन अंडर मैंहाटन ब्रेज ओवर पास यह पर यह पर दस मिनिट का बॉक है और यह पर कल होना हो की शुटिंग जो ही थी ना वह भी यहीं पर हुई थी कि यहार हीर एद दंब तो यह आप जो देख रहे हो है कौफी प्लेस औस्ट्रीलियन कौफी प्लेस है बटलर यहां से मैं कौफी लिया करता था रोज सुभा अ रोज सुभा टो नहीं ले ले लेला था इतना अपना बज़ख नी ता यह अफते में इकाट बार लेते ते औ यहीं बैठे करते थे हैं यहां काफी मुवीज की शुटिंग भी होती है अपन तो आगे चलते हैं यह करासौल है तो यह जूला है यहां पर फ्री होता है शायद भी उच्छा निकिट लगती है दर्की काफी अच्छी जगा है यहां पर काफी मुवी की शुटिंग होई है और होती रहती है अभी भी मैं जब ऑफिस में था उपर से नीचे देखता दाओ और भी कोई ना कुछ शुटिंग चलती है तो चाली हो गया है गोड़ा पुपन नीचे हो रहा है इसको इतना मज़ा आ रहा है अब ही जो पन स्ट्रीट चलने वाले है न वहां पर सबसे ज़ादा फोटो शूट करने के लिए लोग ख़ड़ आते हैं क्योंके वह काफी फेमस्ट स्ट्रीट वहां से मैंहाटन बिरिज दिखता है बुक्लिन बिज नहीं मैंहाटन बिरिज तो गाइस यह जगा है आप देखिरोंगे इतना साथे लोग ख़ड़े हुए यहां पर सब शूटिंग करने के लिए आते हैं फोटो बोटो किचने के लिए यह आप जो दुकान द बलती होगई जादा खाना लेलिया पैसे जादा लग गए इक्वी नॉक्स जो देख रहे हो आप यह पूरे उएस का सब्से महंगा जिम है मतलब इसकी फीज भी इती खतरनाक होगी कम से कम 15-20,000 महीने का लेते हैं यह लोग यह यह अगए अगए अपन में जगा जहां इन डायि का जो में साइन जां दाइन धम्बो खाता ज्यडेको कीकम से ए इस पहां पर है विद्स वह लिए इतना ही है भी यह से फ़मक थोड़ा रेसिपने शलियु एरिया चाली होग जाता है यह आं से आपर शल्ते हैं यहां से वह यह एजिald है इह अगए अगा अग यह यह वेस्टलम जो आप देख रहे हो यह बहुत महंगी फर्मीचर की जगह है यहां बहुत महंगा फर्मीचर है लेकिन बहुत अच्छा कॉलिटी का होता है यहां यह है टाइम आउट मार्केट शादा जी है यह दिखते हैं यह खुला एक लेन का काफी बड़ा मार्केट है काफी अलग अलग चीजें मिलती है मैं सौत्रा हूं कुछ इंडिया नी खालू छोटे मियाप है तो यह खाना है चिली कॉलीफ लावर है है यह पनीर को खुर्चन है और यह लस्टाइब यह दिखते हैं जादे से लादा हम पी चुके हैं यहां से लिख चड़ेंगे और फिर वहां से सीधा ग्रोस्ट्री नया हिलाका दिखाता हूं मैं आपको आज जर्सी सिटी का करते हां करते हैं करते हैं कि आ रदो खेड़ा कर दो को सब्सक्रावाइ एम एम एजा को एक अ टूछार खाणा पर्राशान कर दिने ऑपर जिए को थाड़ा गुछ नहीं को यह थे व कि अ इसको एपता कुछ नहीं है इतनी तरह से मैं बोलना है एपर करने का अच्छा व्लोगिंग हो पाएगा एक कैमरामेन के साथ ही ने तो बट कैमरामेन को मेर पर रिलाइंस है तो ये खतम हो गया बुक्लिन ब्रिज नहाँ पर ये पार्क से होते हुए गुजरता है हमारा रस्ता ये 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 पार्क है इसके अलावा कोई पार्क नहीं है हाँ पर ये देखो वो वो साथ खड़े हुए वहाँ पर एक दो एमबेसी को देखने है उन्ची एमबेसी है ये पर दो तो ये उपर से व्यू है अब नीचे जलते हैं अब कुछ खाया तो है नहीं देखते हैं अब पर चल के कुछ खाईंगे जो तो मुवी बहुत ही अच्छी थी मतलब वन अब दे बेस्स मुवीज तो बस कमरे में आगया था अब सोते हैं और फिल फकल चलते हैं घर देखते हैं आज के लिए गाई इतना ही थैंक्यू थैंक्यू भलॉग को याई रगाउंगे में देखते हैं रगाई तो जूए झालते हैं अब कर रख़ते हैं